हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल mothersglee पर। तो दोस्तों, एक प्रेग्नेंट लेडी के मन में हमेशा ये चिंता होती है कि मतलब खाने में ऐसा क्या चीज़ खाया जाए जिससे कि बच्चे का जो वेट गेन है वो अच्छा हो, बच्चा हेल्दी हो, तंदुरुस्त हो और माँ का अपना वज़न जब बढ़ेगा तो बच्चे का ऑटोमेटिकली बढ़ता ही है। तो चलिए आज हम इसी के ऊपर बात करते हैं कि अपने डाइट में क्या-क्या ऐसी चीज़ें शामिल करें जिससे कि बच्चे का वज़न बढ़े। जो वेट गेन है वो जो है सेकंड ट्राइमेस्टर से स्टार्ट हो जाता है। सेकंड ट्राइमेस्टर में भी उतना वज़न नहीं बढ़ता है जितना कि थर्ड ट्राइमेस्टर में बढ़ता है। जो कि लास्ट के तीन महीने होते हैं उसमें हमारा वज़न काफ़ी तेज़ी से बढ़ता है और बच्चे का वज़न भी काफ़ी तेज़ी से बढ़ता है। तो सबसे बात पहले बात करते हैं वेजिटेरियंस के लिए। वेजिटेरियंस के लिए हम क्या-क्या चीज़ें इंक्लूड कर सकते हैं डाइट में। सबसे पहले चीज़ आती है दाल। दाल में जो प्रोटीन होता है वो भरपूर मात्रा में पाया जाता है, इसीलिए बोला जाता है कि दाल कम से कम एक एक कटोरी सुबह, दिन, शाम में खानी चाहिए। इसके अलावा आता है बेसन। बेसन में आप हलवा बना सकते हैं या चीला आता है बेसन का, वो बना सकते हैं। हल किसी भी फॉर्म में आप खा सकते हैं बेसन। बेसन में भी काफ़ी ज़्यादा प्रोटीन पाया जाता है। इसके अलावा राजमा हो गए, स्प्राउट्स हो गए, ये एक हेल्दी ऑप्शन है प्रोटीन का। इसके अलावा दालों में स्पेशली जो मूंग की दाल होती है, पनीर हो गया, सोयाबीन्स हो गए, नट्स हो गए, ये हमें खाने चाहिए। इसके अलावा आजकल सीड्स आते हैं जिसमें काफ़ी मात्रा में हमारे प्रोटीन पाया जाता है और जो कि एक हेल्दी बेबी के वेट गेन के लिए भी अच्छा होता है। जैसे पंपकिन सीड्स हो गए, चिया सीड्स हो गए। इसके अलावा स्वीट पोटैटो होता है जिसमें कि आयरन और प्रोटीन दोनों ही होता है। इसे हम मैश करके खा सकते हैं, बेक करके खा सकते हैं। जूसेस की बात करें तो जैसे ऑरेंज जूस हो गया, इसमें विटामिन सी काफ़ी अच्छा पाया जाता है जो कि एक हेल्दी बेबी के लिए अच्छा होता है। इसके अलावा दही हो गया, योगर्ट हो गया, इनमें कैल्शियम और जिंक ये काफ़ी अच्छा पाया जाता है। इसके अलावा हरे पत्तीदार सब्जियां हो गई, पालक हो गया, ब्रोकली हो गई, ये सब खानी चाहिए और दूध ज़रूर पीना चाहिए जो कि एक हेल्दी बेबी के वेट गेन के लिए बहुत ही ज़रूरी है। अब बात करते हैं नॉन वेजिटेरियंस के लिए। तो नॉन वेजिटेरियंस के लिए जो सबसे पहला आता है वो आता है एग। एग अपनी डाइट में ज़रूर इंक्लूड करें। इसके अलावा चिकन हो गया, चिकन में प्रोटीन काफ़ी ज़्यादा पाया जाता है जो कि बच्चे की ग्रोथ के लिए काफ़ी हेल्पफुल होता है। फ़िश हो गया, लेकिन फ़िश में हमें एक चीज़ ध्यान रखनी चाहिए, जिसमें मर्क्यूरी लेवल ज़्यादा होता है वो फ़िश हमें नहीं खानी चाहिए।
तो जो भी आप डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं इस चीज़ के लिए। इसके अलावा हो गया रेड मीट, जिसमें काफ़ी अच्छी मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है। अच्छा, प्रोटीन हमें कितना चाहिए, पूरी डेली नीड हमें कितनी है, वो आप कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं? तो जैसे आपका बॉडी वेट जितना है इंटू 1.5 टाइम्स, मतलब अगर आपका बॉडी वेट है 50 केजी तो उसे आप मल्टीप्लाई कीजिए 1.5 से, आ, मतलब आया 75, तो 75 ग्राम्स प्रोटीन आपको डेली रिक्वायरमेंट है। प्रोटीन की तो आपको पता ही है, बच्चे के ओवरऑल ग्रोथ के लिए काफ़ी ज़रूरी है, उसके हेयर्स के लिए, नेल्स के लिए, उसके इम्यून सिस्टम के लिए, हर चीज़ के लिए ज़रूरी होता है। तो I hope दोस्तों आपको ये आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, जिससे कि हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास आ सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching.